कोरोना वाइरस का तोड़ तो अब तक नहीं मिल पाया है लेकिन वाइरस के असर को कम करने के लिए प्लाजमा काफी मददगार साबिद हो रहा है सरकार लगातार लोगों से अपील कर रही है कि कोरोना वाइरस से जंग जीतने वाले मरीज अपना प्लाजमा डोनेट करें सरकार द्वारा की गई अपील पर अमल करते हुए फैजल भाई चुनारा ने सिविल अस्पिताल में तीन बार अपना प्लाजमा डोनेट किया है फैजल भाई सूरत के रहने वाले हैं और जब भी ब्लड बैंक को जरूरत पड़ती है तब वो प्लाजमा डोनेट करने पहुँच जाते हैं आपको बता दे कि फैजल इस साल मार्च में ही दुबई से लौटे थे और कोरणा पॉजिटिव आने पर सूरत के सिविल अस्पिताल में उनका इलाज करवाया गया था प्लाजमा डोनेशन का जो अपॉर्शनिटी मिला मैं बहुत खुश हूँ के मैं दे पाऊंगा प्लाजमा और मैंने ये थर्ड टाइम प्लाजमा दे रहा हूँ और इससे मैं देश और समाज के प्रती जो मेरे बंती कोशिश है वो मैं अपने तरफ से हेल्प कर रहा हूँ और मैं जादा ये देखे खुश हूँ के यहां की गवर्मेंट बहुत अच्छे से कोवेट 19 पेशन्स को हेल्प कर रही है और मैं भी सिविल हॉस्पिटल से ही डिस्चार्ज हुआ था तो मेरे लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी था कि उनको मैं प्लाजमा दे के मैं मेरा रिस्पॉंसिवर्टी पूरा करूँ और मैं लोगों को भी अपील करूँगा कि जो प्लाजमा डोनेशन कर सकते हैं वो प्लीज करें इसमें कोई रिक्स नहीं है यह जो प्लाजमा डोनेशन का प्रोसीजर है उसमें सारा ही एक्विटमेंट नया यूज़ किया जाता है फैजल भाई अब तक तीन बार प्लाजमा डोनेट कर चुके हैं सिविल एस्पिताल के ब्लड बैंक के इंचार्ज ने फैजल भाई के कदम की बहुत सरा आना की प्लाजमा डोनेशन का प्रोसीजर कर रही और उन्होंने तीसरी बार दिया है और अच्छा एक्जामपल सेट किया है बाकी रिकोवर्ड कोरोना पेशेंट्स के लिए कि आप भी फैजल भई की तरह आके प्लाजमा डोनेट करके दो ICU में एड्मिट सीरियस पेशन का जान बचा सकते है तो आपको भी आगे आना चाहिए और फैजल भई की तरह यहाँ पे आके प्लाजमा डोनेट करना चाहिए गुजरात में यह देखा जाए तो अभी तक जितना भी माहिती है उस हिसाब से गुजरात में यह फैजल भई चुना रहा वह प्लाजमा डोनेट किया है यह काफी उदारनी है बाकी लोगों के लिए क्रिटिकल कंडिशन वाले मरीजों के लिए प्लाजमा जीवन दान से कम नहीं है क्योंकि दवाईयों और बाकी उप्चार से कई गुना असरदार होता है प्लाजमा तो अगर आप भी कोरोना से जीच चुके हैं तो जिम्मेदारी को समझते हुए प्लाजमा जरूर डोनेट करें सूरत से संजे सिंग राठाओड की रिपोर्ट गुजरात तक